अपलक और चपलक, बच्चों कल हमने इस कहानी के बारे में यहां तक पढ़ा था, अब हम इस से आगे उस कहानी को पढ़ेंगे, हम, सीधा सादा है या मूर्क, अब इसमें जो अपलक है, जब उसको चीची के बारे में बोलता है, तो वो चपलक आगे से बोलता है, हम, वो सीधा सादा है, तुम ही उससे पसंद करते होगे, मुझे तो उस पर हसी आती है, कैसा बचसूरत है वह, तो चपलक, अपलक को कहता है, कि वो सीधा सादा है या मूर्क, तुम ही उससे पसंद करते हो, मुझे तो उस पर हसी आती है, वो कैसा बचसूरत है, इतने छोटे से मूँपर बड़ी-बड़ी मूची, और पूँच कैसे इधर-उधर हिलती रहती है, चपलक, खिल-खिला क बहुत देर तक हसता रहा, उसकी पूँच के बारे में चपलक जब बोला और फिर बहुत देर तक वो हसता रहा, अपलक उसकी बात सुनकर बहुत दुखी हुआ, उसने मन में सुचा, इस से कुछ भी कहना व्यर्थ है, कुछ समय बाद दोनों भाई सो गए, सुबा जब चमाई मतलब अबासी लि, पंग और पंग फढ़ फढ़ा कर भाई की और देखा, तो जब सुबा वो उठा तो उसने चमाई लिए और फिर उसने अपने पंग फढ़ aus बाद भाई की तरफ दिखा, पंग फेला कर, चपलक अभी सोही रहा था, सोता हुआ चपलक उसे चलना है तब उसने चपलक को पुछकारते मतलब प्यार से पुछकारते हुए उठाया और कहा कि चलो अब सुबा हो गई है दाना चुगने चलना है चपलक ने आँखे खोल कर पंक फरफडाय और बोला चपलक ने आँखे खोली और अपने पर जो फरफडाय मतलब फैलाये चलो, आज तो चटपटे डाल के दाने खाएंगे, मैंने एक जगा देखी है, उसने बोला कि आज हम चटपटे डाल के दाने खाएंगे, मैंने एक जगा देखी हुई है, अच्छा, तो अपलक बोला, अच्छा, फिर तो चीची को भी साथ लेते हैं, बड़ा आनंद आएगा अपलग चहकते हुए बोला जब अपलग ने ऐसा कहा कि चीची को भी साथ ले चलते हैं बहुत मज़ा आएगा तो आगे से चपलग ने कहा क्या खा कानंद आएगा तुमने तो सुबह सुबह सारा मज़ा ही खराब कर दिया चपलग चिर्कशर बोला तो चपलक को गुसा आ गया और वो चिर कर बोला, क्या मजा आएगा? तुमने तो सारा ही मजा खराब कर दिया. क्यों? तो अपलक बोला, क्यों? क्या हो गया? तुम चीजी के नाम से भड़क क्यों जाते हो? अपलक हैरान होकर बोला. चपलक बोला नाम मतलो उस चूँचू के मुरब्वे का मुझे उसके नाम से चिड होती है वो गुसे से बोला कि उसका नाम मतलो मुझे उसका नाम अच्छा नहीं लगता मुझे उसके नाम से चिड होती है तुमें चलना है तो चलो अगर तुम्हें चलना है तो चलो उसको नहीं लेके जाना नहीं तो मैं अकेला ही चला जाओंगा ठीक है बताओ कहां चलना है अपलक बोल ओके स्टुडेंट्स, टैंक्स